अने समाचारों तरफ करिये नजर तो आज अटल जीन अस्थी अम्दावाद लावा माँशे अस्थी वी सर्जन कराशे तो आटल जीन अस्थी लावा माँशे आज अम्दावाद किंजल मिश्र अम्दावाद एरपोर्थी जोडाई गायाचे मरा सम्वाद अता तियो साथे वाद करिये किंजल प्रदेश अध्यक्ष जीतु वाघाणी आज अस्थीकूंभ बपोरे त्रण कल्लागे लाईन अम्दावाद आवशे तिवी माहिती शे तेने लाईने केवा प्रकार्ना आजे कारेक्रमों योजवामा आव्याचे श्रद्धान जली अर प्वामाटे अलेक हाते थी जे अटल जीनी जे अस्थी होचे तेने पांच अलग-अलग कडश मा मुखवामा आउसे अने जे अलग-अलग प्रदेश्ट्रमोंग शे त्रण ने दस वागे गुजवात ना भाजपना प्रदेश्ट्रमोंग जीतु वाघाणी अस्थीकडश लेई अने अपजोई शकोचे ते प्रमाणे एरपोर्ट उपर जे तईया आलीओ शे ते शरू तैच चुकी शे तेनी साथे पोलिस बंदो बस ये पोलिस बंदो बस पण करेड़ेवामा आवे उशे खासकरी ने वाद करवामा आवे तो अम्दावाद एरपोर्ट थी आजे अस्ती आवसे न खाडी जहां गोलवा वाड थी जह जन्संग नुझे कार्या ले थी जह यात्रा आप जो एर्पोर्ट करवा माँ आवे ताप जो श्रकोंचे देग्रमाणे एक यहां स्टेज बना वा मा आविशे के जह अटलजी जह तस्वीर से तस्वीर ने मुखवा माँ पुषपांजली करवा माँ आविशे अटल बिहारी वाजपई ना अस्थियोंने समग्र देश नी सो नदियों मा प्रवाहित करवाना कारेक्रम नुझे आवे जन करायो शे जिना भाग रुपे दिल ही खाते अस्थिकूंब पूझे नो कारेक्रम यो जायो चिमा प्रधान मंत्री मोधी भाजब रास्ट्रे अटल बिहारी वाजपई ना अस्थिकूंब पूझे आरशना करी हती आज भाजब ना रास्थ्रे अध्यक्ष अमित शाह द्वारा वीवीद राज़ों ना अध्यक्षों ने अटल जी ना अस्थिकूंब स्वापवा माउशे जे भारत ने वीवीद नदियों मा प्रवाह करवा माउशे जिनता ने हर प्रदेश के लोग आकरके अटल जी को यह स्रट दानजली अर्पित करकर करकर करके जा रहा है आज माननि अ प्रधान मंत्री जी ने आखाने इस अब वह को को अस्तिकलस दिया है वो अपने प्रदेशों मिल जाएंगे पवित्र नदियों में उसका विशर्जन करेंगे आधरनी परधान मंत्री जी ने और आधरनी राष्टे अध्यक जी ने जिस विश्वास के साथ मेरे कंधे पे अटल जी की अस्तिकलस को बिहार के विभीन नदिय में विसर्जन का जो दाय तो दिया है में विहार भास्यों के साथ सरधापुडवक अटल जी की इस अस्तिकलस का विसर्जन करूँगा गंगा में सोन में बागमती में पुनपुन में सर्यूग में फल्गू में महाननदा में बागमती में और नाराइनी में और मैं विहार स कि उर्ट से अटल जी को ससत नमन करता हूँ और आज देश बर में सर्दानली अर्पिट करने के लिए जहां हमारे माननी प्रधानमंति श्री नर्द लभाई बोदी जी ने अटल जी का अस्थी कलश पूरे राजियों को शोपा है अटल जी सभी लोगों से जुड़े हूए थे जम्मु कश्मीर से लेकर के कन्या कुमारी तक और हिमाचल से लेकर के मंगाल के खारी तक सभी नदियों में शमुद्र में हम उनके अस्थी कलश को विसर्जन करने जा रहे हैं वाजबाई साब हमारे बीच में नहीं है हमें बहुत तकलीफ है दुख है जम्मु कश्मीर की जनता के लिए वाजबाई साब हमारे घर के सदस्य के जैसे थे वो हमारे फैमली मेंबर थे और हमेशा जम्मु कश्मीर के लिए उन्होंने संगर्श किया आज भले ही अटल जी हमारे बीच में ना हो लेकिन हमारी सांसों में हमारी दिल की धड़कन में हमेशा वाजबाई साब जिन्दा रहेंगे